Hello everyone, welcome to Vedemy, a mission with educating India. तो आपको ये होप कि आपको Vedemy नाम जो पसंद आ रहा होगा, आप इसको एंजॉय कर रहे होंगे। डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस लाइक की जो यूट्यूब चैनल पे हमारे आ रहे हैं उसको आप, उससे आप फ़ायदा उठा रहे होंगे, नई नई चीज़ें रोज़ सीख रहे होंगे। आपके लिए बता दो, डेली वीडियोस आते रहेंगे related to study purpose, related to competitive exam purpose, related to notification purpose. मेरे जो सेशंस होंगे इसमें मैं बात करूंगा डिफरेंट डिफरेंट पीएचडी एडमिशन के बारे में, डिफरेंट जॉब्स के बारे में, डिफरेंट प्रोजेक्ट के बारे में, डिफरेंट ट्रेनिंग्स के बारे में और डिफरेंट uh, कैसे आप रिसर्च आर्टिकल्स लिखते हैं, तो वगैरह वगैरह मल्टीपल थिंग्स के बारे में अपने मैं अपने सेशन में बात करूंगा, ठीक है। और इस सेशन में बात करने वाले एक डिसर्टेशन प्रोग्राम के बारे में। तो जैसा कि uh, कई सारे इंस्टीट्यूट में रिक्वायरमेंट होता है, लाइक कि फाइनल ईयर में आपको आप जो एमटेक या एमएससी या बीटेक का प्रोजेक्ट होता है, वो बोला जाता है कि आप कहीं छः महीने जाइए बाहर, वहाँ से करके आइए। या फिर किसी किसी इंस्टीट्यूट में हो सकता है कि आपको proper practical facilities, proper training facilities नहीं मिल रही है, तो भी आप इस प्रोग्राम का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो एक प्रोग्राम के बारे में मैं आपको समरी बता दूं, ये प्रोग्राम है पीजी डिसर्टेशन प्रोग्राम के बारे में, जो कि है from National Centre of Cell Science, Savitribai Phule University campus, Pune University campus में सिचुएटेड है ये। इसमें क्या है, जो भी स्टूडेंट्स एमएससी, एमटेक, एम फार्मा के फर्स्ट ईयर में है या फिर BTech, B pharma, BSc integrated programme के फाइनल फोर्थ ईयर में है, फिर से सुनिएगा, एमएससी, एमटेक, एम फार्मा के फर्स्ट ईयर में, साथ ही साथ बीटेक, बी फार्मा और बीएससी इंटीग्रेटेड के फोर्थ ईयर में, वो इस प्रोग्राम के एलिजिबल है। लाइक कि अगर उनके इंस्टीट्यूट में ऐसा कोई क्राइटेरिया है कि आपको सिक्स मंथ्स या एक साल के लिए बाहर जाके प्रोजेक्ट करना है, अपना डिसर्टेशन खत्म करना है, तो आप इस प्रोग्राम का फायदा उठा सकते हैं। साथ ही साथ जो स्टूडेंट्स अभी फाइन अपने इंस्टीट्यूट में करंटली ये ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन परस्यू कर रहे हैं, तो भी अपने एचओडी से वो परमिशन लेके इस प्रोग्राम में अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें आपको ये फायदा होगा कि डिफरेंट लाइक अगर आपका एम है आगे पीएचडी करने का, जॉब करने का, तो आपको हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस मिलेगा। लाइक आप रियल एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, रियल ट्रेनिंग प्रोग्राम का फायदा उठा सकते हैं, रियल एक्सपेरिमेंट करेंगे तो आपको हैंड्स आपका हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस बढ़ेगा, तो ये एक्सपीरियंस में काउंट होगा। बात कर लेते हैं और डिटेल्स के बारे में। सबसे पहले डिटेल है जो कि प्रोग्राम मैंने बताया है from National Centre for Cell Science, Savitribai Phule Pune University campus, Pune में, ठीक है। ये जो रजिस्ट्रेशन प्रोग्राम है वो जनवरी 2024 सेशन के लिए है, या सिक्स मंथ्स या ट्वेल्व मंथ्स। चाहे तो आप सिक्स मंथ्स के लिए भी कर सकते हैं या फिर आप ट्वेल्व मंथ्स के लिए भी कर सकते हैं। एक बार मैं बता दूं, ये साल में चार बार आता है, मतलब लाइक चार बार ये प्रोग्राम आता है। तो अभी जो आया है वो जून सेशन के लिए है। अगर आपको अप्रैल सेशन का अप्लाई करना, करना है तो फॉर्म जो है दिसंबर में आएगा। अभी जो स्टूडेंट्स को जून सेशन में सॉरी जनवरी सेशन में रजिस्ट्रेशन करना है, उनके लिए फॉर्म आया है। अब बात करते हैं कौन कौन से एरियाज में आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो मल्टीपल एरियाज है, like modern biology, molecular biology, cell biology, structure, bioinformatics system, ecology, cancer, infection, neuroscience. तो मल्टीपल एरियाज में आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी, एलिजिबिलिटी की जैसा मैंने बताया, ध्यान से देखिएगा, Currently pursuing first year of MSc, M Pharma, MTech और fourth year of BTech, B Pharma, BSc, ठीक है। तो एमएस जो भी मास्टर्स प्रोग्राम कर रहा है वो उसमें फर्स्ट ईयर में हो, और जो भी बैचलर्स प्रोग्राम कर रहा हो उस बैचलर प्रोग्राम के फोर्थ ईयर में हो। और जिन्होंने स्टूडेंट्स ने कंप्लीट कर लिया या फिर डिजर्टेशन से पहले ही कंप्लीट कर जाएंगे वो इसके एलिजिबल नहीं है। जब तक आप डिजर्टेशन करेंगे तब तक ये माना जाएगा कि आप ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, परस्यू कर रहे हैं, वो कंप्लीट नहीं होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कैसे अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने के लिए जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, साथ साथ आप एनसीएस वेबसाइट के कैरियर सेक्शन में जाके अप्लाई कर सकते हैं। क्या क्या चाहिए, तो कम्युनिटी मार्कशीट चाहिए थर्ड ईयर तक की, ठीक है। अगर बीटेक के थ्रू अप्लाई कर रहे हैं तो थर्ड ईयर तक की कम्युनिटी मार्कशीट चाहिए, या फिर एमएससी के थ्रू अप्लाई कर रहे हैं तो फर्स्ट ईयर तक की कम्युनिटी मार्कशीट चाहिए। और साथ ही साथ एचओडी के साथ से एक परमिशन लेटर भी चाहिए। उस परमिशन लेटर का जो फॉर्मेट हो नीचे इस फॉर्म में दिया है, इस फॉर्म का भी लिंक दे दिया जाएगा। तो आपको बेसिकली दो डॉक्यूमेंट चाहिए। क्या क्या चाहिए, बीटेक ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो थर्ड ईयर तक का कम्युनिटी मार्कशीट, या फिर एमएससी कर रहे हैं तो फर्स्ट ईयर तक का कम्युनिटी मार्कशीट, और साथ ही साथ आपके एचओडी से परमिशन, बाकी फोटोग्राफ वगैरह वो सब चाहिए। मैं एक बात का और ध्यान रखिएगा, इसकी कोई फीस नहीं है, लेकिन इसमें स्टाइपेंड भी नहीं है। लाइक कि इस, इस ट्रेनिंग प्रोग्राम की कोई फीस नहीं है, फ्रीली कर सकते हैं, इसमें कोई स्टाइपेंड नहीं मिलेगा, आपको अकोमोडेशन दिया जाएगा पेमेंट बेसिस पे। तो मैंने काफ़ी डिटेल्स बता दी हैं। अगर आपके इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट रहता है इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के या डिजर्टेशन प्रोग्राम के बारे में, तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, हम उसे जरूर सॉल्व करेंगे। एक बार फिर मैं समय बता देता हूँ, ये एक पीजी डिजर्टेशन प्रोग्राम है उन स्टूडेंट्स के लिए जो मास्टर्स या बीटेक करंटली परस्यू कर रहे हैं, मास्टर्स के फर्स्ट ईयर में है या फिर बीटेक या बी फार्मा के फोर्थ ईयर में है, तो इसके लिए एलिजिबल है from NCS National Centre for Cell Science Savitribai Phule Pune University के थ्रू, ठीक है। और कोई डाउट होगा तो जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। Thank you and take care.